लंगटे कंस्टिट्यूएंसी की बात की जाए तो लोग क्या आपको जिस मकसद से आप खड़े हुए हैं आपको वो खुशी दे पाएंगे? क्या लग रहा है आपको, उम्मीद क्या है?
देखो, लोगों का फैसला है, लोग जो भी फैसला करेंगे हमें मंजूर होगा। और बारह दिन की कंपेन में मैं आपको बताऊं, सत्रह तारीख को हमारी जो है सिंबल अलॉट हुई और उन्नीस तारीख से हमने कंपेन करी। उन्नीस से उनतीस तक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस है, दस दिन टोटल मिले हमें। और दस दिन में जिस तरीके से हमने मोबिलाइज किया, जिस तरीके से लोगों ने प्यार दिया, जिस तरीके से माओ बहनों ने दुआएं दी और जिस तरीके से लोगों का समर्थन रहा, मुझे लगता है कि एक अच्छी शुरुआत रहेगी। और जो हमने वोट लिया, हमने रायशुमारी, मसले कश्मीर, ऑटोनॉमी और सेल्फ रूल पे वोट नहीं लिया। हमने जो वोट लिया, ये वोट हिंदुस्तान के नाम पे हमने ले लिया और इनकी तरह दलाली करके, पाकिस्तान की दलाली करके, बाकी लोगों की दल, दलाली करके, जो मुल्क दुश्मन है उनकी दलाली करके हमने वोट नहीं लिया। अपने लोगों को धोखा नहीं दिया कि इलेक्शन के टाइम एक बात तो इलेक्शन के बाद दूसरी बात। जो हमारा मौक़िफ़ पहले था वो आज भी है और हम, मैं यकीन के साथ, वसूक के साथ कहता हूं ए आर नाइन न्यूज़ चैनल के जरिए कि आज जो हमने वोट लिया हिंदुस्तान के नाम पे लिया और इंशाअल्लाह ताला आगे भी इसी जज्बे के साथ इस मुल्क के नाम पे वोट लेंगे, क्योंकि हम लोगों को सर्टिफिकेट्स नेशनलिज्म और पेट्रियाटिज्म की किसी और से नहीं चाहिए। हमारे रगों में नेशनलिज्म और पेट्रियाटिज्म दौड़ रहा है। किसी को ये भूल नहीं होनी चाहिए कि शायद इनको हमसे सर्टिफिकेट लेनी चाहिए। असल में परमानेंट स्टेक होल्डर्स जो यहाँ के हैं वो हम लोग हैं। बाकी अपनी जुबान पे ताला रखें और अपना दिमाग ठंडा रखें और ये इवैल्यूएट करें कि किसने यहाँ पे क्या किया। तो किसी का, किसी के अच्छा करने से उनकी तुलना होनी चाहिए, न कि कल तक एक पार्टी ये कह रही थी कि नथिंग अबव नेशनल इंटरेस्ट, मगर आज वही बीजेपी नेशनल इंटरेस्ट को कंप्रोमाइज कर रही है, उन लोगों को अलाउ कर रही है जो कल तक मुल्क दुश्मन थे, जो कल तक टेरर फंडिंग में बंद थे, आज उन्हीं लोगों को अलाउ कर रही है मसले कश्मीर बोलने के लिए। मैं इंजीनियर रशीद की बात कर रहा हूं। इंजीनियर रशीद को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मसले कश्मीर को लेके अलाउ कर रही है। अगर एक आम बच्चा बाहर किसी चौक में, किसी नुक्कड़ या किसी गली में मसले कश्मीर की बात करेगा तो पुलिस उसको यूएपीए, सेडिशन और ट्रीजन में बुक करेगी। मगर एक एमएलए, एक एमपी जिसको पांच लाख लोगों ने यहां पे मैंडेट दिया, वो अगर ऐसी बात कर रहा है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की आंखों पे पट्टी लगी हुई है क्या? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये दिख नहीं रहा है? इस टाइम नेशनल इंटरेस्ट उनको नहीं दिख रहा है? नेशनल सिक्योरिटी नहीं दिख रही है? इस टाइम पॉलिटिकल इंटरेस्ट दिख रहा है कि क्या लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं ये? तो मेरा कहने का मतलब है कि तो फेयर प्ले होना चाहिए, तो फिर बाकी लोगों को भी इस मामले पे बात करी देनी चाहिए। और अगर इस मामले को लेके आज तक फिर बेगुनाह बच्चे बंद है तो उनको जेलों से रिहा किया जाना चाहिए, जो मसले कश्मीर को लेके बंद है, फिर उनको क्यों बंद रखा है? फिर Rashid Engineer as member of parliament मसले कश्मीर क्यों बोल रहा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको अलाउ कैसे कर रही है? मजाक बनाया है इन्होंने हर एक चीज का।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।